हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.6 का Question number 1। तो Question number 1 क्या है? Find the HCF of the following numbers. यहाँ पे हमारे ये पार्ट्स दे रखे हैं और हमें इनके एचसीएफ फाइंड आउट करने हैं। तो यहाँ पे हम प्राइम फैक्टराइजेशन से एचसीएफ फाइंड आउट करेंगे। ए वाला पार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो हमें क्या दे रखा है? 18, 48। तो पहले हम 18 के प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड आउट करेंगे और फिर 48 के। तो इसके प्राइम फैक्टर किस तरह से फाइंड आउट करते हैं? 18 से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला प्राइम नंबर क्या होता है? 2। अब यहाँ पे देखो लास्ट में हमारा 8 है, तो इसका मतलब ये नंबर 2 से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे हम 2 लिखेंगे, 2 नाइन ज़ा एट्टीन। अब यहाँ पे 9 है, 9 तो हमारा 2 से डिविजिबल नहीं, तो हम लेंगे अगला वाला प्राइम नंबर, वो क्या होता है? 3, 3 थ्री ज़ा नाइन, उसके बाद में 3 वन ज़ा थ्री। तो इसका क्या हो जाएगा? 2 इंटू थ्री इंटू थ्री, ये हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया। अब हम 48 का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम 48 लिखेंगे। अब यहाँ पे देखो लास्ट में 8 है, तो ये 2 से डिविजिबल हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे 2, 2 टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट। ट्वेंटी फोर है, लास्ट में 4 है, तो ये 2 से डिविजिबल होगा, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। उसके बाद में टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर ये भी 2 से डिविजिबल है, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री हमारा प्राइम नंबर है, ये 3 से ही जाएगा, तो थ्री वन ज़ा थ्री। तो 48 के प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएंगे? 2 into two into two into two into three. अब हमें एचसीएफ फाइंड आउट करना है। एचसीएफ क्या होता है हमारा? इन दोनों में जो कॉमन नंबर्स हों, यहाँ पे देखो 2 2 कॉमन हुआ, एक पेयर ये मिल जाएगा, उसके बाद में 3 3 कॉमन है, ये पेयर मिल जाएगा। इसके बाद हमें कोई पेयर नहीं मिल रहा है, तो इसका एचसीएफ क्या हो जाएगा? HCF of eighteen comma forty eight is equals to, यहाँ से एक नंबर उठाएंगे 2 और इस पेयर में से एक उठाएंगे 3 और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? 6। तो 18 और 48 का जो एचसीएफ होगा वो हमारा 6 होगा। अब यहाँ पे बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो बी वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है? बी वाला पार्ट यहाँ पे लिख लेते हैं 30 और 42। इसका भी हम प्राइम फैक्टराइजेशन से करेंगे। तो यहाँ पे 30 के पहले हम प्राइम फैक्टर फाइंड आउट कर लेते हैं और उसके बाद में 48 के फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे 30, यहाँ पे लास्ट में 0 है, तो इसका मतलब ये 2 से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे 2 लिखेंगे, टू फिफ्टीन ज़ा थर्टी। अब यहाँ पे 15 आ गया। अब यहाँ पे 1 प्लस फाइव सिक्स होता है, इसके डिजिट्स का सम 3 से डिविजिबल है, तो ये नंबर भी 3 से डिविजिबल होगा, तो 3 रखेंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव हमारा प्राइम नंबर है, तो फाइव वन ज़ा फाइव। फोर्टी टू के प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे तो क्या आएगा? 42 के प्राइम फैक्टर निकालेंगे, लास्ट में 2 है तो 2 से डिविजिबल होगा, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। अब यहाँ पे देखो लास्ट में 0 2 4 6 कुछ नहीं है, तो ये 2 से डिविजिबल नहीं है, टू प्लस वन थ्री हो गया, थ्री हमारा थ्री से डिविजिबल है तो ट्वेंटी वन भी थ्री से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब यहाँ पे सेवन हमारा प्राइम नंबर है, सेवन वन ज़ा सेवन। तो यहाँ पे थर्टी के प्राइम फैक्टर्स क्या आ गए, two into three into five. Forty two का क्या हो गया, two into three into seven. अब यहाँ पे पेयर बना लेते हैं, तो यहाँ से एक लेते हैं, एक यहाँ से लेते हैं, तो ये टू टू का पेयर बन गया, ये थ्री थ्री का पेयर बन गया। अब हमें कोई भी नंबर कॉमन नहीं मिल रहा है, तो एच सी एफ हमारा क्या हो जाएगा, H C F of thirty comma forty two is equals to, यहाँ से एक उठाएंगे टू और यहाँ से एक उठाएंगे थ्री, ये हो गया सिक्स। तो यहाँ पे भी हमारा एच सी एफ सिक्स आ गया। अब हम सी वाला पार्ट देख लेते हैं, तो सी वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, एट्टीन एंड सिक्सटी। यहाँ पे लिख लेते हैं एट्टीन कॉमा सिक्सटी। तो पहले हम एट्टीन के प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे और उसके बाद में सिक्सटी के। तो यहाँ पे हम एट्टीन के फाइंड आउट कर लेते हैं, यहाँ पे एट्टीन लिखेंगे। अब यहाँ पे लास्ट में एट है तो इसका मतलब ये टू से डिविजिबल होगा, टू नाइन ज़ा एट्टीन। अब नाइन जो है वो हमारा टू से डिविजिबल नहीं है तो थ्री से ले जाएंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन और फिर थ्री वन ज़ा थ्री। तो एट्टीन का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, two into three into three. अब यहाँ पे सिक्सटी का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, तो यहाँ पे सिक्सटी लिखेंगे। अब यहाँ पे देखो लास्ट में ज़ीरो है, इसका मतलब ये हमारा टू से डिविजिबल है, तो यहाँ पे टू लिखेंगे, ये हो जाएगा थर्टी। उसके बाद में यहाँ पे लास्ट में ज़ीरो है तो ये भी टू से डिविजिबल होगा, ये हो जाएगा फिफ्टीन। उसके बाद में यहाँ पे लास्ट में ज़ीरो टू फोर सिक्स कुछ नहीं है तो ये टू से डिविजिबल नहीं होगा। और इनके डिजिट्स का सम क्या आएगा, one plus five is equals to six, और सिक्स हमारा थ्री से डिविजिबल है तो ये भी हमारा थ्री से डिविजिबल होगा, तो ये क्या आएगा हमारा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब फाइव प्राइम नंबर है, फाइव वन ज़ा फाइव। तो सिक्सटी का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, two into two into three into five. अब यहाँ पे पेयर क्या हो जाएंगे हमारा, ये टू के टू और फिर थ्री से थ्री, उसके बाद में कोई पेयर नहीं बन रहा है, तो एच सी एफ क्या आ जाएगा, H C F eighteen comma sixty is equals to two into three, और ये हमारा क्या आ जाएगा सिक्स। तो यहाँ पे एट्टीन और सिक्सटी का भी एच सी एफ क्या हो गया, सिक्स हो गया। अब हम नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं, क्या दे रखा है हमारा डी वाला पार्ट, ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी थ्री। तो यहाँ पे पहले हम ट्वेंटी सेवन का प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड आउट करेंगे और उसके बाद में सिक्सटी थ्री का। तो ट्वेंटी सेवन का देख लेते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिखते हैं। अब लास्ट में हमारा सेवन है तो ये टू से तो जाएगा नहीं, थ्री से जाएगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अब यहाँ पे नाइन है, ये भी थ्री से जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और थ्री हमारा प्राइम नंबर है, थ्री वन ज़ा थ्री। तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन का जो प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया वो क्या हो गया, three into three into three. Sixty three का कर लेते हैं, तो यहाँ पे सिक्सटी थ्री लिखेंगे। अब यहाँ पे देखो लास्ट में ना ज़ीरो है, ना टू है, ना फोर है, ना सिक्स है, तो ये टू से तो जाएगा नहीं। थ्री से देखेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री।
अब यहाँ पे ट्वेंटी वन भी हमारा थ्री से जाएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, और यहाँ पे सेवन प्राइम नंबर है, सेवन वन जा सेवन। तो सिक्सटी थ्री का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, three into three into seven. अब यहाँ पे कॉमन क्या है हमारा, पेयर बना लेते हैं, ये थ्री का थ्री के साथ, यहाँ पे इस थ्री का इस थ्री के साथ। तो एच सी एफ क्या हो जाएगा, H C F of twenty seven comma sixty three is equals to three into three, जो कि हमारा आएगा नाइन। तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी थ्री का एच सी एफ क्या है, नाइन होगा। अब हम नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट वाला पार्ट हमारा क्या है, ई वाला, थर्टी सिक्स और एट्टी फोर। तो यहाँ पे थर्टी सिक्स और एट्टी फोर का हम एच सी एफ फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे थर्टी सिक्स का पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, उसके बाद में एट्टी फोर का करेंगे। तो यहाँ पे थर्टी सिक्स लेते हैं। अब यहाँ पे देखो लास्ट में सिक्स है तो ये टू से डिविजिबल हो जाएगा, यहाँ पे टू लिखेंगे और ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, वन इधर जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन, एट्टीन हमारा टू से डिविजिबल होगा, टू नाइन ज़ा एट्टीन। अब नाइन हमारा थ्री से डिविजिबल होगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन और यहाँ पे थ्री वन ज़ा थ्री हो जाएगा। थर्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, two into two into three into three. Eighty four का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे देखो लास्ट में फोर है तो ये टू से डिविजिबल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर। अब यहाँ पे फोर्टी टू है, लास्ट में टू है तो ये भी टू से डिविजिबल हो जाएगा, तो टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। यहाँ पे ट्वेंटी वन है, ये थ्री से डिविजिबल हो जाएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन प्राइम नंबर है, सेवन वन जा सेवन, तो ये हो जाएगा two into two into three into seven. अब यहाँ पे भी हम पेयर बना लेते हैं, ये टू का टू के साथ बन जाएगा, इस टू का इस टू के साथ, इस थ्री का इस थ्री के साथ। तो ये एच सी एफ क्या आ जाएगा हमारा thirty six comma eighty four is equals to, यहाँ से एक उठा लेंगे ये टू, यहाँ से एक उठाएंगे तो ये टू, यहाँ से उठाएंगे तो ये थ्री। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे ये ट्वेल्व आ जाएगा एच सी एफ थर्टी सिक्स और एट्टी फोर का। अब यहाँ पे नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट वाला पार्ट हमें क्या दे रखा है, थर्टी फोर वन जीरो टू। तो यहाँ पे हम एफ वाला पार्ट लिख लेते हैं, क्या है हमारा थर्टी फोर वन हंड्रेड टू। तो पहले हम थर्टी फोर का प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद में वन हंड्रेड टू का फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे थर्टी फोर लिख लेते हैं। अब यहाँ पे देखो लास्ट में फोर है तो ये टू से डिविजिबल होगा, तो ये क्या आएगा हमारा टू वन ज़ा टू, वन बचेगा इधर जाएगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब यहाँ पे सेवनटीन आया और सेवनटीन हमारा क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन। तो यहाँ पे थर्टी फोर का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, टू इंटू सेवनटीन। अब हम वन ज़ीरो एट का देखते हैं, तो वन ज़ीरो एट यहाँ लिखेंगे, ये चूँकि लास्ट में टू है तो ये टू से डिविजिबल होगा, टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू। अब लास्ट में यहाँ पे वन है तो ये टू से तो डिविजिबल नहीं होगा, डिजिट्स का सम क्या आएगा फाइव प्लस वन सिक्स, तो यहाँ पे ये थ्री से डिविजिबल होगा तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे टू बचेगा, इधर जाएगा तो ट्वेंटी वन हो जाएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। सेवनटीन आया, सेवनटीन हमारा प्राइम नंबर है तो सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन हो जाएगा। तो यहाँ पे वन ज़ीरो टू का हमारा क्या हो जाएगा, two into three into seventeen. अब हम पेयर बना लेते हैं, तो यहाँ पे ये टू का एक पेयर बनेगा और एक सेवनटीन का पेयर बनेगा। तो एच सी एफ हमारा क्या आ जाएगा, thirty four comma one zero eight का। यहाँ से एक उठा लेंगे टू और यहाँ से सेवनटीन उठाएंगे, इसको लिखेंगे और सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर। तो यहाँ पे थर्टी फोर जो है एच सी एफ आ जाएगा थर्टी फोर और वन ज़ीरो टू का। अब हम नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, जी वाला। यहाँ पे तीन नंबर्स दे रखे हैं, seventy, one zero five, one seven five. तो यहाँ पे इसका हम H C F find out करेंगे, तो पहले इसको लिख लेते हैं। अब यहाँ पे भी हमें जो है सेम तरीके से फाइंड आउट करना है, जैसे यहाँ पे हमने टू के लिए फाइंड आउट किया था, दोनों दोनों नंबर्स का हमने प्राइम फैक्टराइजेशन किया और फिर कॉमन देखा, लेकिन यहाँ पे हमें तीन प्राइम फैक्टराइजेशन करने हैं और तीनों में कॉमन देखना है। तो यहाँ पे हम पहले सेवेंटी का करेंगे, उसके बाद में वन हंड्रेड फाइव का, फिर वन सेवेंटी फाइव का। तो यहाँ से सेवेंटी से स्टार्ट करते हैं, तो सेवेंटी का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो यहाँ पे लास्ट में ज़ीरो है तो ये टू से डिविजिबल हो जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, यहाँ पे वन बचेगा इधर जाएगा तो टेन हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, थर्टी फाइव आया। अब यहाँ पे देखो थ्री प्लस फाइव एट हो जाएगा और ये हमारा थ्री से भी डिविजिबल नहीं होगा, लास्ट में zero two four six eight कुछ नहीं है तो ये टू से भी डिविजिबल नहीं है। अब उसके बाद हम जाते हैं फाइव पे, तो यहाँ पे फाइव लास्ट में है तो इसका मतलब फाइव से डिविजिबल होगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, यहाँ फिर सेवन लिखेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन। तो सेवेंटी का जो प्राइम फैक्टराइजेशन आएगा वो क्या आएगा, two into five into seven. अब यहाँ पे हम वन हंड्रेड फाइव का देख लेते हैं, तो यहाँ पे वन हंड्रेड फाइव लिखते हैं और यहाँ पे देखो लास्ट में zero two four six eight कुछ नहीं है तो ये टू से तो डिविजिबल नहीं होगा। तो इसके डिजिट्स का सम देखें तो one plus zero one, one plus five six, six हमारा थ्री से डिविजिबल है तो ये नंबर भी थ्री से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन बचेगा इधर जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब यहाँ पे देखो टू से तो डिविजिबल नहीं है, डिजिट्स का सम क्या आ रहा है, थ्री प्लस फाइव एट आ रहा है और एट हमारा थ्री से डिविजिबल नहीं है तो ये नंबर हमारा थ्री से भी डिविजिबल नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा क्या है, फाइव, तो यहाँ पे हम फाइव से देखेंगे, चूंकि यहाँ पे लास्ट में फाइव है तो ये फाइव से डिविजिबल हो जाएगा। फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवन हमारा प्राइम नंबर है, सेवन वन ज़ा सेवन। तो यहाँ पे वन हंड्रेड फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या आएगा, three into five into seven. अब वन सेवेंटी फाइव का देख लेते हैं, यहाँ पे वन सेवेंटी फाइव लास्ट में हमारा zero two four six eight कुछ नहीं है तो ये टू से डिविजिबल नहीं होगा। अब इसके डिजिट्स का सम देखें तो वन प्लस सेवन क्या हो जाएगा, एट, एट प्लस फाइव हमारा क्या होगा, थर्टीन, और थर्टीन भी हमारा थ्री से डिविजिबल नहीं है तो ये नंबर हमारा थ्री से भी डिविजिबल नहीं होगा। लास्ट में हमारा फाइव है तो इसका मतलब ये नंबर हमारा फाइव से डिविजिबल हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे हम फाइव।
फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू यहाँ पे बचेगा, इधर जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव आ गया। लास्ट में फाइव है तो ये फिर फाइव से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे फाइव लिखेंगे, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, यहाँ पे सेवन लिखेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन। तो यहाँ पे वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या आ जाएगा, five into five into seven. अब यहाँ पे कॉमन देख लेते हैं, तो एक तो हमारा ये मिलेगा फाइव, तीनों में जो कॉमन है, दूसरा ये सेवन। तो एच सी एफ क्या आ जाएगा हमारा, H C F of seventy, one hundred five, one hundred seventy five is equals to five into seven. यहाँ से एक ले लेंगे और एक यहाँ से ले लेंगे और फिर उनको मल्टीप्लाई कर देंगे। ये क्या आ जाएगा हमारा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो ये आ गया थर्टी फाइव। तो इन तीन नंबर्स का हमारा एच सी एफ क्या आएगा, थर्टी फाइव आएगा। अब हम नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। तो नेक्स्ट वाला हमारा क्या दे रखा है, एच वाला ninety one, one hundred twelve, forty nine. तो इसको पहले हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे भी हम सेम चीज़ करेंगे, नाइन्टी वन का पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, फिर वन हंड्रेड ट्वेल्व का करेंगे, फिर फोर्टी नाइन का करेंगे। तो यहाँ पे नाइन्टी वन से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं नाइन्टी वन। अब देखो लास्ट में ना जीरो है, ना टू है, ना फोर है, ना सिक्स है, ना एट है, तो ये टू से तो डिविजिबल होगा नहीं। और इनके डिजिट्स का अगर सम देखें तो नाइन प्लस वन हमारा क्या आएगा, टेन, और टेन हमारा थ्री से डिविजिबल नहीं है, तो ये थ्री से भी डिविजिबल नहीं होगा। और लास्ट में ना तो ज़ीरो है और ना ही फाइव है, तो ये हमारा फाइव से भी डिविजिबल नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड करके देखेंगे। सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ पे क्या बचेगा, टू बचेगा, और टू इधर जाएगा तो ट्वेंटी वन हो जाएगा। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे थर्टीन आ गया, और थर्टीन हमारा क्या है, प्राइम नंबर है, तो ये थर्टीन वन ज़ा थर्टीन जाएगा। नाइन्टी वन का हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, सेवन इंटू थर्टीन। अब हम वन हंड्रेड ट्वेल्व का देख लेते हैं, तो यहाँ पे वन हंड्रेड ट्वेल्व लिखेंगे और यहाँ पे लास्ट में टू है तो इसका मतलब ये नंबर टू से डिविजिबल हो जाएगा, तो यहाँ पे टू लिखेंगे। टू फाइव ज़ा टेन, यहाँ पे वन बचेगा, वन इधर जाएगा ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब यहाँ पे फिफ्टी सिक्स आया, लास्ट में सिक्स है तो ये फिर टू से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे टू लिखेंगे। टू टू ज़ा फोर, वन बचेगा, इधर ले जाएंगे सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अब ट्वेंटी एट आया, ये फिर हमारा टू से डिविजिबल होगा क्योंकि लास्ट में एट है, तो यहाँ पे टू लिखेंगे, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। फोर्टीन आया, ये भी हमारा टू से डिविजिबल है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। सेवन आया, प्राइम नंबर है तो सेवन वन ज़ा सेवन, तो वन हंड्रेड ट्वेल्व का क्या हो जाएगा, two into two into two into two into seven. अब यहाँ पे फोर्टी नाइन का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो क्या आएगा हमारा फोर्टी नाइन। अब लास्ट में तो हमारा क्या है, zero two four six eight कुछ नहीं है, तो ये टू से तो डिविजिबल होगा नहीं। अब इनके डिजिट्स का सम नाइन प्लस फोर थर्टीन आ जाएगा, और थर्टीन हमारा थ्री से डिविजिबल नहीं है, तो ये नंबर भी थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। उसके बाद में फाइव आता है तो लास्ट में ना तो ज़ीरो है और ना ही फाइव है, तो ये हमारा फाइव से डिविजिबल नहीं होगा। तो इसको क्या करेंगे हम सेवन से डिवाइड करेंगे, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। अब सेवन आया, सेवन हमारा प्राइम नंबर है, सेवन वन ज़ा सेवन, तो फोर्टी नाइन का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या आएगा, सेवन इंटू सेवन। अब यहाँ पे पेयर बना लेते हैं, एक तो यहाँ पे सेवन है, एक यहाँ पे सेवन है और एक यहाँ पे सेवन है। उसके बाद में हमारा कोई भी कॉमन नहीं मिल रहा है, तो एच सी एफ हमारा क्या आ जाएगा, H C F of ninety one, one hundred twelve, forty nine is equals to seven. तो यहाँ पे एच सी एफ जो है वो सिर्फ सेवन होगा। नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्या दे रखा है, आई वाला पार्ट 18, 54, 81। तो यहाँ पे पहले हम इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे भी हम सेम चीज़ करेंगे, पहले हम 18 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, 54 का फिर करेंगे और फिर 81 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो यहाँ पे हम 18 से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं 18। अब यहाँ पे लास्ट में 8 है तो इसका मतलब ये 2 से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे 2 लिखेंगे, 2 नाइन ज़ा एट्टीन, नाइन आया। ये 3 से डिविजिबल होगा, 3 थ्री ज़ा नाइन, 3 हमारा प्राइम नंबर है, 3 वन ज़ा थ्री। तो 18 हमारा क्या हो जाएगा, 2 इंटू थ्री इंटू थ्री। 54 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो यहाँ पे 54 लिखेंगे, देखो लास्ट में 4 है तो ये 2 से डिविजिबल हो जाएगा, तो यहाँ पे 2 लिखेंगे, 2 टू ज़ा फोर, यहाँ पे 1 बचेगा, इधर जाएगा 14 हो जाएगा, 2 सेवन ज़ा फोर्टीन। अब यहाँ पे देखो लास्ट में ना तो 0 है, ना 2 है, ना 4 है, ना 6 है, ना 8 है, तो इसका मतलब ये नंबर 2 से डिविजिबल नहीं होगा। और इनके डिजिट्स का सम देखें तो 2 प्लस सेवन क्या होता है, 9, और 9 हमारा 3 से डिविजिबल है, तो इसका मतलब ये नंबर भी हमारा 3 से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे 3 लिखेंगे, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे 9 आ गया, 9 हमारा 3 से डिविजिबल है, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री हमारा प्राइम नंबर है, थ्री वन ज़ा थ्री। तो यहाँ पे 54 का जो प्राइम फैक्टराइजेशन आएगा वो क्या आएगा, two into three into three into three. अब हम 81 का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, तो यहाँ पे 81 लिखते हैं। यहाँ पे देखो लास्ट में ना 0 है, ना 2 है, ना 4 है, ना 6 है, तो इसका मतलब ये हमारा 2 से डिविजिबल नहीं होगा। इसके डिजिट्स का सम देखें तो 8 प्लस वन नाइन होता है, 9 हमारा 3 से डिविजिबल है, तो ये नंबर भी 3 से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे ना 3 लिखेंगे और 3 टू ज़ा सिक्स, यहाँ पे 2 बचेगा, यहाँ पे ले जाएंगे 2 को तो ये 21 हो जाएगा। 3 सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, यहाँ पे 27 आ गया। अगर फिर 3 से डिवाइड करें तो यहाँ पे 3 नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, फिर 3 थ्री ज़ा नाइन, उसके बाद में 3 वन ज़ा थ्री, तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, three into three into three into three. अब इसमें हम कॉमन देख लेते हैं, पहले हम पेयर बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखो एक तो ये 3 3 3 मिल जाएगा, दूसरा ये मिल जाएगा। अब यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 है, लेकिन यहाँ पे 2 नहीं है, तो 2 वाला हमें कोई पेयर नहीं मिल रहा है। 3 के हमें 2 मिल रहे हैं, तो एच सी एफ क्या हो जाएगा हमारा, H C F eighteen fifty four eighty one is equals to three into three. एक थ्री यहाँ से लेंगे, एक थ्री यहाँ से लेंगे, थ्री इंटू थ्री आएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 9।
तो यहाँ पे इन तीन नंबर्स का जो एचसीएफ है वो क्या है, नाइन है। नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं जो कि लास्ट पार्ट है हमारा जे वाला, ट्वेल्व फोर्टी फाइव सेवेंटी फाइव। तो पहले इसको लिख लेते हैं। तो ये हमारा जे वाला पार्ट है। यहाँ पे भी वही सारी चीज़ें करेंगे। पहले हम ट्वेल्व का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे, फिर फोर्टी फाइव का, उसके बाद में सेवेंटी फाइव का। तो यहाँ पे पहले हम ट्वेल्व के लिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे ट्वेल्व लिखते हैं और लास्ट में हमारा टू है तो इसका मतलब ये टू से डिविजिबल होगा, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब सिक्स हमारा टू से डिविजिबल होगा, टू थ्री जा सिक्स और फिर ये थ्री वन जा थ्री। तो ट्वेल्व का क्या हो जाएगा, two into two into three. अब यहाँ पे हम फोर्टी फाइव का निकाल लेते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा यहाँ पे लास्ट में देखो फाइव है तो ये टू से तो डिविजिबल होगा नहीं, फोर प्लस फाइव नाइन होता है तो इसका मतलब ये थ्री से डिविजिबल हो जाएगा। तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, वन इधर जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब यहाँ पे फिफ्टीन आया, फिफ्टीन हमारा थ्री से डिविजिबल होता है तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव हमारा प्राइम नंबर है, फाइव वन ज़ा फाइव, तो इसको हम लिखेंगे three into three into five. Seventy five का प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, सेवेंटी फाइव। यहाँ पे देखो लास्ट में ना जीरो है, ना टू है, ना फोर है, ना सिक्स है, ना एट है, तो इसका मतलब ये नंबर हमारा टू से डिविजिबल नहीं होगा। सेवन प्लस फाइव हमारा क्या होगा, ट्वेल्व, और ट्वेल्व हमारा थ्री से डिविजिबल है तो ये भी हमारा थ्री से डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे, थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे वन बचेगा, वन इधर जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आया तो यहाँ पे फाइव लिखेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव हमारा प्राइम नंबर है, फाइव वन जा फाइव, तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव का क्या हो जाएगा, three into five into five. अब यहाँ पे एच सी एफ क्या हो जाएगा हमारा, जो कॉमन होगा, एच सी एफ आप ट्वेल्व फोर्टी फाइव सेवेंटी फाइव। अब यहाँ पे टू के लिए देखो, टू यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो टू के लिए तो होगा नहीं। अब यहाँ पे थ्री के लिए देखते हैं तो थ्री यहाँ पे है, यहाँ पे है और यहाँ पे, तो एक तो थ्री हो जाएगा, लेकिन अब ऊपर हमारा कुछ भी नहीं बचा, तो इसका मतलब एच सी एफ जो है वो सिर्फ थ्री रहेगा। एक ही कॉमन मिलेगा, एक ये है, ये है और ये है, इसके अलावा कुछ भी कॉमन नहीं होगा, तो यहाँ पे एच सी एफ जो है वो थ्री हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।